नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIPLAV STOCKS में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Praj Industries Ltd के बारे में। ये भी एक Risky स्टॉक है आपको बता दूं, लेकिन Long term में आपको बता दूं इस स्टॉक ने 9,100% का Return दिया, यानी 9,100% का Return इस स्टॉक ने Long term में दिया। तो आप अगर इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, फिर इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हो, या फिर इस स्टॉक की जानकारी चाहते हो, तो ये वीडियो पूरा देखिएगा। इस वीडियो में इस स्टॉक का valuation, shareholding pattern, quarterly results, balance sheet, chart, इसके अलावा एनएसई को ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखाऊंगा इसने जो डिविडेंड दिया वो कब दिया, कितना दिया, 52 वीक हाई, 52 वीक लो, इसका डिलीवरी डेटा, ये पूरी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो पूरी जानकारी लेने के लिए प्लीज फ्रेंड वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। ऐसे STOCK MARKET से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, तो STOCK MARKET से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए और इन्फॉर्मेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जैसे हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे। तो, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके VALUATION की। तो VALUATION में सबसे पहले मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट कैप देखते हैं तो मार्केट कैप आप देख सकते हो one thousand three hundred, point four nine यानी एक हज़ार तीन सौ दशमलव उनचास करोड़ का आपको बता दो मार्केट कैपिटलाइजेशन है। मार्केट लॉट हर स्टॉक की तरह एक है। पी की बात करते हैं इकतीस दशमलव चौरानवे का पी है स्टॉक का, और इंडस्ट्री पी बारह दशमलव इकहत्तर का इंडस्ट्री पी है। तो आप देख सकते हो स्टॉक का पी इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा है, तो ये नेगेटिव पॉइंट माना जाएगा। किसी भी स्टॉक का पी अगर उसके इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा होता है तो नेगेटिव माना जाता है। अगर स्टॉक का भी इंडस्ट्री पी से लो यानी कम होता है तो पॉजिटिव माना जाता है। तो इस स्टॉक के लिए नेगेटिव पॉइंट है कि स्टॉक का पी इंडस्ट्री पी से हाई यानी ज़्यादा है। बुक वैल्यू अड़तीस दशमलव पैंतालीस का बुक वैल्यू है। ईपीएस दो दशमलव बाईस का ईपीएस है। डिविडेंड परसेंटेज एक सौ पैंतीस परसेंट का है। एक सौ परसेंट उससे ज़्यादा का डिविडेंड परसेंटेज अच्छा माना जाता है, तो सौ परसेंट से ज़्यादा ही आप देख सकते हो डिविडेंड परसेंटेज, तो काफ़ी अच्छी बात है। पीसी आप देख सकते हो इक्कीस दशमलव बयासी का पीसी है। प्राइस टू बुक रेशियो ने प्राइस बुक एक दशमलव पिचासी का प्राइस टू बुक रेशियो है। डिविडेंड यील्ड परसेंटेज आप देख सकते हो तीन दशमलव अस्सी का डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है। डिविडेंड यील्ड परसेंटेज एक परसेंट से ज़्यादा का अच्छा माना जाता है, तो एक परसेंट से कहीं ज़्यादा आप देख सकते हो डिविडेंड यील्ड परसेंटेज है, तो काफ़ी अच्छी बात है। फेस वैल्यू दो है और डिलीवरल परसेंटेज सत्ताईस दशमलव तिरपन का डिलीवरल परसेंटेज है। बीस परसेंट उससे ज़्यादा का डिलीवरल परसेंट अच्छा माना जाता है, तो बीस परसेंट से कहीं ज़्यादा आप देख सकते हो डिलीवरल परसेंटेज, तो काफ़ी अच्छी बात है स्टॉक के लिए। तो ओवरऑल VALUATION देखा जाए आप देख सकते हो अच्छा ही माना जाएगा, काफ़ी अच्छा VALUATION माना जाएगा। एक ही नेगेटिव पॉइंट है कि स्टॉक का पी इंडस्ट्री पी से हाई है। इसके अलावा डिविडेंड परसेंटेज आप देख सकते हो अच्छा है, डिविडेंड यील्ड परसेंटेज अच्छा है, डिलीवरल परसेंटेज भी अच्छा है, तो ओवरऑल VALUATION को अच्छा ही माना जाएगा। इसके बाद चलिए चलते हैं इसके SHAREHOLDING PATTERN पे। तो SHAREHOLDING PATTERN में जून 2020 और दिसंबर 2019 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्रमोटर्स की। तो प्रमोटर्स आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में thirty two point five nine five यानी बत्तीस दशमलव पचानवे परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास था। वही जून 2020 में thirty two point nine two यानी बत्तीस दशमलव बानवे परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास है। तो यहाँ पे देख सकते हो majority of share holder promoters यानी प्रमोटर्स का सबसे ज़्यादा शेयर है। इसके बाद बात करते हैं प्लेस शेयर की। प्लेस शेयर वो होता है जब प्रमोटर अपने शेयर गिरवी रखते हैं उसको प्लेस शेयर कहा जाता है। प्लेस शेयर आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में जीरो था, वही जून 2020 में भी जीरो है, यानी किसी भी प्रमोटर्स ने अपना कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। तो काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि किसी भी स्टॉक के SHAREHOLDING PATTERN में प्लेसर होना नेगेटिव माना जाता है। तो इस स्टॉक के लिए पॉजिटिव पॉइंट बनता है कि स्टॉक का एक भी प्लेसर नहीं है, प्रमोटर्स ने कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। इसके बाद बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि एफ I I यानी फॉरेन इन्वेस्टर, किसी भी स्टॉक के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं। तो इनकी जो होल्डिंग आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में बारह दशमलव चौरानवे परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास था, यानी twelve point nine four percent share foreign investor के पास था। वही जून 2020 में ट्वेल्व पॉइंट फोर्टीन यानी बारह दशमलव चौदह परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास है। इसके बाद बात करते हैं टोटल डी I की। तो टोटल डी I आप देखते हो दिसंबर 2019 में 29.73 यानी उनतीस दशमलव तिहत्तर परसेंट शेयर टोटल डी I था। वही जून 2020 में आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन पॉइंट जीरो वन यानी उनतीस दशमलव जीरो एक परसेंट शेयर टोटल डी I है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग की बात करें तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में 0.52 यानी जीरो दशमलव बावन परसेंट शेयर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास था। वही जून 2020 में जीरो पॉइंट सेवन नाइन यानी जीरो दशमलव उनासी परसेंट शेयर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास है। इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की बात करें तो दिसंबर 2019 में जीरो था, वही जून 2020 में भी जीरो है, यानी इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है इस स्टॉक में अभी। इसके बाद बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर की, जो कि है M F N mutual fund companies. Mutual fund companies भी किसी भी स्टॉक के लिए इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं। तो इनकी जो होल्डिंग आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में फोर्टीन पॉइंट आप देख सकते नाइनटीन यानी चौदह दशमलव उन्नीस percent share mutual fund companies के पास था। वही जून 2020 में फोर्टीन पॉइंट सेवनटीन यानी चौदह दशमलव सत्रह percent share mutual fund companies के पास है। इसके बाद बात करते हैं अदर डी I S की। तो अदर डी I S आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में फिफ्टीन पॉइंट जीरो टू यानी पंद्रह दशमलव जीरो दो percent share other D I S था। वही जून 2020 में फोर्टीन पॉइंट जीरो फाइव यानी चौदह दशमलव जीरो पाँच परसेंट शेयर अदर डी I S है। अदर्स की बात करें तो दिसंबर 2019 में 24.38 यानी चौबीस दशमलव अड़तीस परसेंट शेयर अदर्स के पास थे। वही जून 2020 में twenty five point nine three यानी पच्चीस दशमलव तिरानवे परसेंट शेयर अदर्स के पास है। तो ये पूरा SHAREHOLDING PATTERN, तो ओवरऑल SHAREHOLDING PATTERN देखा जाए काफ़ी ज़बरदस्त, बहुत अच्छा SHAREHOLDING PATTERN बनाया गया यहाँ पे। ज़बरदस्त SHAREHOLDING PATTERN यहाँ पे majority of share holder promoters and promoters का सबसे ज़्यादा शेयर है। इसके अलावा प्लेसर जीरो जीरो ने प्रमोटर्स ने अपना कोई भी शेयर गिरवी नहीं रखा, ये अच्छी बात है। और दोनों इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर जो माना जाता है फॉरेन इन्वेस्टर और म्यूचुअल फंड कंपनीज, इन दोनों ने इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया और अच्छा खासा आप जैसे होल्डिंग बना के रखे, बारह परसेंट से ज़्यादा का शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास है और म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास चौदह परसेंट से ज़्यादा शेयर है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है और SHAREHOLDING PATTERN बहुत ज़बरदस्त है। इसके बाद चलिए चलते हैं इसके लास्ट थ्री क्वार्टर का जो रिजल्ट था, रिजल्ट मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो जून 2020, मार्च 2020 और दिसंबर 2019 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे सेल्स की। तो सेल्स आप देख सकते हो दिसंबर 2019 में 300 करोड़ का सेल्स था, वही मार्च 2020 में दो सौ छियानवे करोड़ का सेल्स था। तो आप देख दिसंबर से मार्च में सेल डिक्रीज हुआ है यानी कम हुआ है। चार करोड़ सेल्स आप देख सकते हो दिसंबर से मार्च में कम हुआ है। और जून 2020 का जो सेल्स था एक सौ उनतीस करोड़ का था। तो आप देखो काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुआ है जून के क्वार्टर का सेल्स, यानी बहुत ज़्यादा कम हुआ है। आपको पता ही होगा कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस की वजह से हर कंपनी के ऊपर लगभग हर कंपनी के ऊपर इफेक्ट पड़ा है, तो इस कंपनी के ऊपर भी इफेक्ट पड़ा आप देख सकते हो। और इसके बाद चले चलते हैं नेट प्रॉफिट को। तो सबसे नीचे सबसे बॉटम में आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट है। तो नेट प्रॉफिट दिसंबर 2019 में जो नेट प्रॉफिट था आप देख सकते हो 20 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वही मार्च 2020 में जो नेट प्रॉफिट था 24 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो दिसंबर से मार्च में आप देख सकते सेल्स कम था लेकिन नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ, चार करोड़ ज़्यादा हुआ है नेट प्रॉफिट, तो ये अच्छी बात है। और जून 2020 का जो नेट प्रॉफिट था माइनस में था, कंपनी घाटे में गई थी, माइनस दस करोड़ का नेट प्रॉफिट आप देख सकते हो, नहीं दस करोड़ कंपनी घाटे में गई थी। तो ये था आप देख सकते हो इस स्टॉक का लास्ट थ्री क्वार्टर का रिजल्ट। इसके बाद चले चलते हैं इसके BALANCE SHEET को। तो BALANCE SHEET में मार्च 2020 और मार्च 2019 का डेटा अवेलेबल है। तो सबसे पहले बात करेंगे टोटल शेयर कैपिटल की। तो सोर्सेज ऑफ फंड्स के अंदर टोटल शेयर कैपिटल आप देख सकते हो, टोटल शेयर कैपिटल आप मार्च 2019 में आप देख सकते छत्तीस दशमलव तिरपन करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था और मार्च 2020 में आप देख सकते हो छत्तीस दशमलव तिरसठ करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है। इसके बाद बात करते हैं नेटवर्थ की। तो फोर्थ नंबर पर थोड़ा सा डार्क कलर में आपको दिख रहा होगा नेटवर्थ। तो नेटवर्थ आप देख सकते हो मार्च 2019 में सात सौ छत्तीस दशमलव सत्रह करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2020 में सात सौ चार दशमलव पैंतीस करोड़ का नेटवर्थ है। इसके बाद बात करते हैं टोटल डेप्ट की, यानी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो कि हर BALANCE SHEET पे इंपॉर्टेंट माना जाता है। BALANCE SHEET पे इसी को देखा देखा जाता है कंपनी को और कर्जा कितना है। तो सबसे नीचे सबसे बॉटम आपको दिख रहा होगा टोटल डेप्ट। टोटल डेप्ट आप देखते हो मार्च 2019 में जीरो पॉइंट जीरो जीरो था, वही मार्च 2020 में भी जीरो पॉइंट जीरो जीरो कंपनी को और कोई कर्जा नहीं है, कंपनी बिल्कुल डेप्ट फ्री है। तो काफ़ी अच्छी बात है, डेप्ट फ्री कंपनी अच्छे से ग्रोथ करती है, कंपेरिजन ऑफ डेप्ट कंपनी। इसका चलिए चलते हैं इसके Chart के ऊपर। तो Chart पे आपको बता दो आज संडे है आपको बता दो, और आप देख सकते हो सैटरडे संडे मार्केट क्लोज रहता है। और इस आपको बता दो इस फ्राइडे को भी मार्केट क्लोज था, दो अक्टूबर था, गांधी जयंती की वजह से इस फ्राइडे को भी मार्केट क्लोज था। तो ये जो आपको आप देख सकते हो क्लोजिंग प्राइस दिख रहा है एक अक्टूबर थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। तो आप देख सकते सत्तर रुपये नब्बे पैसे को नब्बे पैसे पे क्लोज होता है स्टॉक उस दिन। एक रुपये पंद्रह पैसे नीचे जाके बंद होता है, एक दशमलव साठ परसेंट की गिरावट रही थी। इसके बाद बात करते हैं पिछले पाँच दिन के भरोसे की, तो पिछले पाँच दिन में पॉजिटिव Return दिया आप देख सकते टू पॉइंट टू परसेंट यानी दो दशमलव दो परसेंट का पॉजिटिव Return है। एक रुपये पचास पैसे पिछले पाँच दिन में स्टॉक ऊपर गया। बात करते हैं पिछले एक महीने की, तो पिछले एक महीने का भी पॉजिटिव Return है, three point two eight percent का पॉजिटिव Return है, तीन दशमलव अट्ठाईस परसेंट का पॉजिटिव Return है पिछले एक महीने का। आप देख सकते हो दो रुपये पच्चीस पैसे पिछले एक, एक महीने में स्टॉक ऊपर गया है। और पिछले छः महीने की बात करते हैं, पिछले छः महीने का भी पॉजिटिव Return है, twenty point eight nine percent का पॉजिटिव Return है, बीस दशमलव नवासी परसेंट का पॉजिटिव पॉजिटिव Return है पिछले छः महीने का। बारह रुपये पच्चीस पैसे पिछले छः महीने में स्टॉक ऊपर गया। ईयर टिल डेट की बात करें एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक के, तो thirty four point zero two percent का पॉजिटिव Return है, चौंतीस दशमलव जीरो दो परसेंट का पॉजिटिव Return है ईयर टिल डेट में। छत्तीस रुपये पचपन पैसे एक जनवरी दो हज़ार बीस से लेकर अब तक स्टॉक नीचे गया।
नेगेटिव Return है आप देख सकते हो और ईयर टिल डेट में। और इसके बाद बात करते हैं पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल का नेगेटिव Return ही है, thirty two point two five percent का आप देख सकते हो नेगेटिव Return है। और तैंतीस से पचहत्तर पैसे पिछले एक साल में स्टॉक नीचे गया। बात करते हैं पिछले पाँच साल की, तो पिछले पाँच साल का भी नेगेटिव Return ही है, 19.9% का नेगेटिव Return है, उन्नीस दशमलव नौ परसेंट का नेगेटिव Return है। सत्रह रुपये साठ पैसे पिछले पाँच साल में स्टॉक नीचे गया। बात करते हैं मैक्सिमम Chart के Long term की, तो जैसे कि मैंने कहा था कि Long term में बहुत अच्छा Return आप देख सकते हो, नौ हज़ार सौ परसेंट का Return मैंने कहा था थंबनेल में, तो आप खुद जैसे नौ हज़ार सौ परसेंट से ज़्यादा नौ हज़ार एक सौ सात दशमलव उनासी परसेंट का पॉजिटिव Return, धमाकेदार Return है। उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार बीस तक का डेटा है, यानी nine thousand one hundred seven point seven nine percent का पॉजिटिव Return है। लगभग इक्कीस साल होते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार बीस तक आपको बता दूँ तो इक्कीस साल में नौ हज़ार एक सौ सात परसेंट का Return जो है MULTIBAGGER धमाकेदार Return माना जाएगा। सत्तर रुपये तेरह पैसा आप देख सकते हैं स्टॉक ऊपर गया लगभग इन इक्कीस सालों में। और जैसे कि मैंने कहा था कि ये भी एक Risky स्टॉक था, आपके सामने आप खुद देख सकते हैं स्टॉक काफ़ी ऊपर गया था स्टॉक। आप देख सकते हैं ये स्टॉक का जो Return आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो जो दो हज़ार आठ फरवरी बाईस फरवरी दो हज़ार आठ तक का जो Return था तेईस हज़ार चार सौ पच्चीस परसेंट का था। और इससे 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 भी ज़्यादा का Return आपको मैं दिखाना चाहूँगा। तो इससे ज़्यादा Return आप देख सकते हो दिसंबर 2007 तक का जो Return था सत्ताईस हज़ार छत्तीस परसेंट का था। और इसके अलावा आप देख सकते हो अट्ठाईस हज़ार तीन सौ चौवन परसेंट का Return आप देख सकते हो जुलाई 2007 तक था। तो काफ़ी आप देख सकते हो अच्छा Return दे रहा था उस टाइम पे, लेकिन उस अभी जो Return दे रहा है आप देख सकते हो नौ हज़ार सौ एक सौ सात परसेंट का Return बचा है। और ये स्टॉक जो ट्रेड करा था उस टाइम आप देख सकते हो एक सौ बानवे रुपये ट्रेड करा दो नवंबर दो हज़ार सत्रह में। और आप देख सकते हो यहाँ पर फरवरी दो हज़ार अट्ठारह में एक सौ पचहत्तर रुपये पे ट्रेड करा था, लेकिन वहाँ से काफ़ी नीचे आया स्टॉक। और आप देख सकते हो दो हज़ार नौ में स्टॉक उनसठ रुपये पचपन रुपये पे ट्रेड करा था फरवरी में। फिर स्टॉक आप देख सकते हो थोड़ा सा ऊपर गया था, आप देख एक सौ एक रुपये पे ट्रेड करा था अगस्त दो हज़ार नौ में। फिर स्टॉक वहीं से उसी के आसपास ट्रेड करता हुआ आप देख सकते काफ़ी नीचे आ गया था। आप देख सकते हो यहाँ पे इकतीस रुपये तक भी स्टॉक दिखा था आपको, तो तीस इकतीस रुपये तक। तो ये स्टॉक काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो अड़तीस रुपये तेरह अप्रैल दो हज़ार तेरह में अप्रैल को अड़तीस पंद्रह पैसे पे ट्रेड करता था पाँच अप्रैल दो हज़ार तेरह में। और ये स्टॉक काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता गया। फिर स्टॉक एकदम से आपको बता दो ऊपर गया था एक सौ तैंतालीस रुपये एक सौ पचपन रुपये दस पैसे पे पहुंच गया। आप देख सकते हो यहाँ पे मार्च दो हज़ार उन्नीस पे एक सौ पचपन रुपये दस पैसे पे ट्रेड कर रहा था, लेकिन अभी जो ट्रेड कर रहा है आप देख सकते हो सत्तर रुपये नब्बे पैसे पे ट्रेड कर रहा है। यानी स्टॉक काफ़ी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहा है। तो इस तरीके का स्टॉक Risky स्टॉक होता है। इसके चलिए चलते हैं एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पर, बाकी जानकारी वहाँ पर देता हूँ। तो आपको तो एक अक्टूबर का क्लोजिंग प्राइस पहले ही बता चुका हूँ, सत्तर रुपये नब्बे पैसे पे क्लोज हुआ था। प्रीवियस क्लोज जो था बहत्तर रुपये पाँच पैसे का था। ओपन जो हुआ था बहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे पे हुआ था। हाई जो लगा बहत्तर रुपये पचानवे पैसे का लगा था और लो जो लगा था सत्तर रुपये पचास पैसे का। क्लोज एडजस्टेड प्राइस जो सत्तर रुपये नब्बे पैसे का है। Fifty two week high fifty two week low की बात करते हैं, फिफ्टी टू वीक हाई आप देख सकते हो एक सौ उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे का, जो कि सोलह जनवरी दो हज़ार बीस को लगा था। फिफ्टी टू वीक लो की बात करें तो तैंतालीस रुपये का है, जो कि पच्चीस मार्च दो हज़ार बीस को लगा था।
सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो एक अक्टूबर दो हज़ार बीस का चार बजे तक का डेटा अवेलेबल है। तो चार बजे तक टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ था आप देख सकते हो five lakh twenty one thousand three hundred forty nine quantity trading हुई थी, यानी पाँच लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ उनचास क्वांटिटी की ट्रेडिंग हुई थी। और इसमें डिलीवरेबल क्वांटिटी आप देख सकते हो one lakh forty seven thousand two hundred eleven quantity delivery हुई है, यानी एक लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ ग्यारह क्वांटिटी डिलीवरी हुई है। और percentage of delivery quantity twenty eight point two four यानी अट्ठाईस दशमलव चौबीस परसेंट की डिलीवरी तो काफ़ी अच्छी ज़बरदस्त डिलीवरी मानी जाएगी। बीस परसेंट उससे ज़्यादा की डिलीवरी अच्छी मानी जाए तो उससे ज़्यादा ही हो तो अच्छी मानी जाएगी। इसके बाद चले चलते इसने जो डिविडेंड दिया वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो इसने जो लास्ट डिविडेंड दिया आप देखो तेरह मार्च दो हज़ार बीस को डिविडेंड दिया था दो रुपये सत्तर पैसे पर शेयर का। और पंद्रह जुलाई दो हज़ार उन्नीस को एक रुपये बासठ पैसे पर शेयर डिविडेंड दिया था। सात फरवरी दो हज़ार उन्नीस को पचास पैसे पर शेयर डिविडेंड दिया था। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार अट्ठारह को एक रुपये बासठ पैसे पर शेयर डिविडेंड दिया था। तो ये थे इसने जो लास्ट चार डिविडेंड दिया तो कब दिए थे, कितना दिए तो बता चुका हूँ। और इसी स्टॉक के बारे में जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दी। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, स्टॉक को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोग इसे फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज आज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। ऐसे STOCK MARKET से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, तो STOCK MARKET से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए और इन्फॉर्मेशन लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और प्लीज फ्रेंड बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जैसे वीडियो हम लोग अपलोड करेंगे। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, बहुत मेहनत होती है वीडियो बनाने में, एक ही टेक में पूरा वीडियो बनाता लगातार बोलता तो वीडियो को जरूर लाइक करें। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, वहाँ पर आकर मैं जरूर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। ना आपका कोई सजेशन है हमारे चैनल को लेकर तो कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। एंड आई होप इतना रिक्वेस्ट का आप लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया होगा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में, जय हिंद।